हेलो एवरीवन, मेरे लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि horizontal flow type settling tanks में जो एफिशिएंसी होती है या जो सेटलिंग होती है वो किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। ये डायग्राम अगर आपको याद हो तो मैंने लास्ट लेक्चर में भी आपको एक्सप्लेन किया था। अब हम यहाँ पे सीधे आ जाते हैं इस Tank की डिज़ाइनिंग पे कि कौन-कौन से डिज़ाइनिंग स्टेप्स हैं, क्या-क्या उसमें अजम्पशंस होंगे। तो वो स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना चाहूँगी कि डिज़ाइन में हमें क्या कंडीशन ध्यान में रखनी होती है। तो सबसे पहले जो हमारा एम होता है डिज़ाइनिंग का वो ये होता है कि जो भी एफिशिएंसी है इस Tank की, जो आप देख रहे हो, वो मैक्सिमम हो, राइट। यानी हमें एफिशिएंसी परसेंटेज मैक्सिमम करना होता है। अब इसके बाद अगर हम कंडीशन की बात करें कि किस कंडीशन को अपनाने से हमारी ये जो एफिशिएंसी है वो मैक्सिमम हो सकती है, तो अगर हम कंडीशन की बात करें तो सिंपल जो कंडीशन हमको मिलेगी जिससे हमारी एफिशिएंसी मैक्सिमम हो जाएगी, वो कंडीशन आपकी कुछ इस तरीके से है। मैं एक टी सिंबल यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे। It should be greater than equal to T S, right. अब यहाँ पे जो कैपिटल टी देख रहे हो वो है आपका ट्रैवल टाइम, और यहाँ पे अगर मैं इसको लिखूँ तो ये जो कैपिटल टी है वो आपका, इन शॉर्ट अगर आप इसको एक्सप्लेन करोगे तो आप कह सकते हो ये है आपका ट्रैवल टाइम, और ये जो टी एस है ये है आपका सेटलिंग टाइम। तो जैसे कि नाम से पता चल रहा है, ट्रैवल टाइम मतलब एक पार्टिकल को Tank के इनलेट से आउटलेट, जैसे आप देख सकते हो कई सारे जोन होते हैं, ये आपका इनलेट जोन हो गया, ये आपका सेटलिंग जोन हो गया, ये स्लज जोन, और यहाँ से आपका आउटलेट जोन। तो एक पार्टिकल जब यहाँ से एंटर किया, उसको इनलेट से आउटलेट तक जाने में कितना टाइम लगा, यानी इस पूरे Tank को ट्रैवल करने में कितना टाइम लगा, वो हो जाएगा आपका travel time, that is capital T. और फिर उसी पार्टिकल को यहाँ सेटल होने में कितना टाइम लगा, वो हो जाएगा आपका सेटलिंग टाइम। मैंने अपने लास्ट लेक्चर में बताया था कि पार्टिकल को सेटल तब मानते हैं जब वो इस सेटलिंग जोन के बॉटम तक पहुँच जाता है। तो अगर ये पार्टिकल यहाँ पहुँच रहा है तो सेटल डाउन है। अगर कोई पार्टिकल यहाँ पे होता और अगर इसका हम रिजल्टेंट निकालते तो ये पार्टिकल भी यहाँ पे कहीं आकर के सेटल डाउन हो जाता। इसी तरीके से अगर कोई पार्टिकल यहाँ पर होता और हम इसका रिजल्टेंट निकालेंगे तो ये पार्टिकल यहाँ से बाहर निकल जाएगा और ये आपका नीचे बॉटम तक आकर के नहीं हो सकता सेटल डाउन। तो यानी यहाँ पर अगर पार्टिकल इसके बॉटम तक आ गया है, जैसे ये पार्टिकल है, ये पार्टिकल है, तो हम उस पार्टिकल को सेटल डाउन मान लेंगे और इस सेटलमेंट को होने में जितना टाइम लगेगा वो हो जाएगा आपका सेटलिंग टाइम टी एस। तो ये हमारी कंडीशन है कि ट्रैवल टाइम सेटलिंग टाइम से ज़्यादा होना चाहिए। अब इसके बाद देखते हैं कि ट्रैवल टाइम को हम निकालेंगे कैसे।
तो हमें टाइम का सिंपल फॉर्मूला पता है कि जब हम भी हम कभी टाइम की बात करते थे तो हम कहते थे it is is equal to distance upon speed. ठीक है, अब हम इसके लिए इक्वेशन लिखते हैं और अपने टी एस के लिए भी इक्वेशन लिखते हैं। तो जब हम डिस्टेंस अपॉन स्पीड की बात करेंगे तो पहले हम आ जाते हैं अपने ट्रैवल टाइम पे, टी पे। तो आप देखो इस ट्रैवल करने में इसने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, एल, और स्पीड कितनी है इस पार्टिकल की, V F is flow velocity, मैं पहले बता चुकी हूँ, जिस वेलोसिटी से पार्टिकल हमारा फ्लो होता है, और V S is settling velocity, जिस वेलोसिटी से पार्टिकल सेटल होगा। तो इसको ट्रैवल करने के लिए इसने स्पीड फॉलो की वी एफ, तो यानी टी की जगह पे हम लिख सकते हैं L upon V F. It should be greater than equals to T S की जगह पे हम लिखेंगे इसने कितना लेंथ ट्रैवल करना है अगर सेटल डाउन होना है तो एच, यानी इसे एच डिस्टेंस ट्रैवल करना है, और इसकी वेलोसिटी कितनी है इस केस में, वी एस। तो ये कंडीशन बन गई। अब हम यहाँ पे एक काम करें, जो हमारा वी एफ है जिसको हम फ्लो वेलोसिटी बोलते हैं, तो वेलोसिटी का एक और फॉर्मूला भी आप लोगों को पता होगा कि जो वेलोसिटी होता है वो होता है डिस्चार्ज अपॉन एरिया। तो डिस्चार्ज यहाँ पे हम क्यू मान लें और एरिया यहाँ पे ऑब्वियसली ये क्रॉस सेक्शनल एरिया होगा क्योंकि पानी यहाँ से एंटर हो रहा है, तो ये हमारा एच हो गया और इसकी विथ हम लेंगे, लेंथ नहीं कंसिडर करेंगे क्योंकि हम क्रॉस सेक्शनल एरिया ले रहे हैं या फिर flow area. V F is flow velocity, तो वो हमेशा बी इंटू एच हो जाएगा, राइट। अब ये जो बी एफ की वैल्यू है ये हमेशा याद रखिएगा, क्यू अपॉन बी एच, जहाँ पे क्यू डिस्चार्ज है और बी एच हमारा जो है वो क्रॉस सेक्शनल एरिया या फ्लो एरिया है। अब इसको जब हम इस इक्वेशन में यहाँ पे पुट करेंगे तो हमको कुछ इस तरीके से वैल्यू मिल जाएगी। जो एल है, थोड़ा सा इसको डिलीट कर देती हूँ, जो एल है वो एज इट इज़ रहेगा और यहाँ पे क्यू, ये एल अपॉन वी एफ की जगह पे Q by B H, right, ये हमने वी एफ की जगह पे रखा है। It should be greater than equals to H upon V S. इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमको मिलेगा L B H upon Q, it should be greater than equals to H upon V S. Further ये कैंसिल आउट हो जाएगा, राइट। तो यहाँ से हमको आप देखो वी एस के लिए एक इक्वेशन मिल जाएगी। जब वी एस को आप इधर ले जाओगे, it should be greater than equals to Q by B L. ये इक्वेशन आप देखें हमको वी एस की यहाँ से मिली है V S should be greater than equals to Q upon B L. तो ये जो वी एस है, ये मैंने आपको पहले भी बताया था, this is your settling velocity, और क्यू अपॉन बी एल जो हमारा होता है उसको हम बोलते हैं ओवरफ्लो रेट या फिर ओवरफ्लो वेलोसिटी। तो यहाँ पे ये कंडीशन आ गई कि अगर किसी भी पार्टिकल की सेटलिंग वेलोसिटी इस टर्म से ज़्यादा है क्यू अपॉन बी एल से या उसके बराबर है, तो वो पार्टिकल हमारा सेटल डाउन हो जाएगा। तो यानी ये हमारी कंडीशन एक जनरल बन करके आ गई। तो एक तो हमें ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि जो भी हमारी सेटलिंग वेलोसिटी है वो हमारी वी अपॉन क्यू एस वो इससे ज़्यादा या इसके बराबर होनी चाहिए। तो एक हमारी ये कंडीशन यहाँ से निकल के आ गई, ठीक, इसको याद रखिएगा। अब आगे चलते हैं, सेम इसी डायग्राम पे आ जाते हैं। अब इस डायग्राम में आप देखेंगे कि जो हमारा पार्टिकल है हमने उसे टॉप मोस्ट पॉइंट से एंटर कराया है, मतलब जो हमारा इनलेट था इनलेट जोन के टॉप मोस्ट पॉइंट से एंटर कराया। तो जब वो पार्टिकल हमारा एंटर हो रहा है उस टाइम पे, राइट, उस टाइम पे अगर हम कंसिडर करें तो ये वी एफ हो गया और ये वी एस हो गया। अब हम अगर सिमिलर ट्राइंगल को देखेंगे आगे तो हम इस तरीके से कर सकते हैं कि जो हमारा वी एफ है, ठीक है, V F upon V S अगर हम लगाएंगे तो जो वी एफ है वो हमारा एल के करस्पॉन्डेंस है और जो वी एस है वो हमारा एच के करस्पॉन्डेंस है। फिर से हम वी एफ की जगह पे क्यू अपॉन बी एच रख सकते हैं, राइट, और वी एस हमारा एज इट इज़ रहेगा और यहाँ से एल अपॉन एच, ठीक है, ये एच एच फिर से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमको वी एस यहाँ से क्या मिल गया, V S is equal to Q by B L. अब ये आप देखिए यहाँ से जो लास्ट हमने किया था उसमें हमें कंडीशन मिली थी V S should be greater than equal to Q by B L, और यहाँ पे हमको क्या मिल रहा है, V S is equal to Q by B L. अब आप इसको इस डायग्राम में देखिए, ये जो पार्टिकल है ये सेटल डाउन हो रहा है यहाँ पे बिल्कुल एंड में, राइट, यानी ये मिनिमम वेलोसिटी है, यानी ये मिनिमम सेटलिंग वेलोसिटी है विच इज़ रिक्वायर्ड, ठीक है, for a particle to settle down. अगर हमारे किसी भी पार्टिकल की वेलोसिटी इससे ज़्यादा या इस, इसके बराबर हुई तो वो पार्टिकल हमारा सेटल डाउन ईजिली हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए इसके ऊपर के जितने पार्टिकल हैं वो यहाँ पे इस येलो लाइन के ऊपर के जितने भी पार्टिकल हैं वो सेटल डाउन नहीं होंगे, वो सारे के सारे, जैसे आप यहाँ पे कंसिडर करो इसका रिजल्टेंट लोगे, ये सब के सब बाहर निकल जाएंगे। लेकिन इस येलो लाइन के नीचे के जितने भी पार्टिकल्स हैं आप कहीं पे भी ड्रॉ कर लो, उसका रिजल्टेंट हमेशा इस जोन के एंड में ही आएगा। ये देखिए इस लाइन के नीचे, यानी ये हमारी एक कंडीशन आ गई कि वी एस जो है वो क्यू बाई बी एल के अगर बराबर है तो हमारा पार्टिकल सेटल डाउन हो जाएगा, राइट। अब आगे चलते हैं।
अब हम बात करेंगे कि कैसे हम अपने Tank को डिज़ाइन कर सकते हैं। ओके, अब डिज़ाइन डेटा की बात करते हैं। इसमें डेटा इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि जब आप न्यूमेरिकल करोगे, जब भी क्वेश्चन आएगा तो ज़रूरी नहीं है कि सारा डेटा आपको गिवन हो। उस केस में क्या अज्यूम करना है वो यहाँ से पता चलेगा। प्लस आपने पूरी डिज़ाइनिंग कर ली, आपने जो लेंथ विथ हाइट निकाली है, आपको देखना है कि वो रेंज में है या नहीं है, अदरवाइज़ आपको डिज़ाइनिंग फिर से करनी पड़ेगी। तो वो लिमिट भी पता चल जाएगी और अजम्पशंस भी पता चल जाएँगे। तो पहले हम बात करते हैं आ, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर की, हमारा है लेंथ और विथ का रेशियो। तो first is L by B, इस रेशियो को हम कितना लेते हैं। तो अगर हम इसके रेंज की बात करें एल बाई बी की, तो इसकी रेंज है थ्री टू फाइव, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन में हमें दिया है तो ठीक है, अदरवाइज़ हम इसको जो अज्यूम करेंगे वो अजम्पशन है हमारा L is equal to three by B. तो क्वेश्चन में हमको ये अज्यूम करना होगा। जो डेटा अज्यूम करना है वो मैं आपको इस स्क्वायर ब्रैकेट में लिख दूंगी। तो पहला ये हमारा हो गया। दूसरा है आपका इफेक्टिव डेप्थ। इफेक्टिव डेप्थ का मतलब होता है कैपिटल एच। मैंने डायग्राम जो पिछला भी बनाया था उसमें मैंने कैपिटल एच लिखा था, और कैपिटल एच का मतलब होता है डेप्थ ऑफ वाटर, ठीक है, जिसमें फ्री बोर्ड और स्लज वाला इंक्लूडेड नहीं होता। तो डेप्थ ऑफ वाटर कहो या इफेक्टिव डेप्थ कहो Tank की, वो है एच। अब ये जो एच है इसकी हम मिनिमम वैल्यू अगर बताएं तो आपकी मिनिमम वैल्यू 2.5 मीटर है प्राइमरी सेडिमेंटेशन Tank के लिए, PST means primary sedimentation tank, और 3.5 मीटर है आपकी minimum value for secondary sedimentation tank. ये दोनों ही वैल्यूज़ जो मैंने आपको बताई हैं ये आपकी दोनों ही वैल्यूज़ हैं मिनिमम, ठीक है, ये मैक्सिमम वैल्यूज़ नहीं है, ये आपकी वैल्यूज़ हैं मिनिमम। तो ये तो हो गया इसकी रेंज। अब हम अज्यूम अगर करना होगा, अगर हमें मान लो क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ है कि क्या है, तो हम इसको सिंपली जब हम अज्यूम करेंगे तो हम इसको अज्यूम कर सकते हैं H is equal to three metre. तो यहाँ पे जो मैं स्क्वायर ब्रैकेट में लिख रही हूँ, मैं थोड़ा कलर चेंज कर देती हूँ। ये जो मैंने आपको स्क्वायर ब्रैकेट में यहाँ पे लिखा है ये आपको ध्यान रखना है और ये आपको याद रखना है एक्चुअली फॉर न्यूमेरिकल। तो एक तो ये L is equal to three times of B और दूसरा है H is equal to three metre. Next is, next is detention period. तो जो डिटेंशन पीरियड है उसको मैं एक बार एक्सप्लेन कर दूं। डिटेंशन पीरियड का मतलब होता है वो टाइम जितने टाइम के लिए हमारा पार्टिकल पानी के अंदर रुका, that is detention period, ठीक है, या जितने टाइम के लिए पानी हमारा Tank के अंदर रुका, ठीक है। तो जितने भी टाइम के लिए हमारा पानी Tank के अंदर रहेगा वो हो जाएगा हमारा डिटेंशन टाइम। अब ये जो टाइम है इसका जो हमारा रेंज होता है वो दो से चार, हमेशा हम इसको आवर्स में देखते हैं, और ये दो से चार घंटा होता है आपका प्राइमरी सेडिमेंटेशन Tank के लिए, और ये आपका डेढ़ से ढाई घंटा होता है for secondary sedimentation tank. याद रखिएगा ये आवर्स में होगा हमेशा, और इसमें जो दो से चार है वो पीएसटी के लिए है और डेढ़ से ढाई है आपका एसएसटी के लिए। अब इसमें हम क्या करें, क्या अज्यूम करें, मान लो हमें क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ है, चाहे वो प्राइमरी हो चाहे वो सेकेंडरी हो, मैं अजम्पशन दोनों के लिए सेम बता रही हूँ, आप दोनों में सेम यूज़ करोगे। तो अगर नहीं दिया है तो हम जो टाइम कंसिडर करेंगे वो हो जाएगा टू आवर्स। यानी अगर हमें टाइम नहीं दिया हुआ है क्वेश्चन में तो इसका यूज़ होगा, तो हम यहाँ पे अज्यूम करेंगे टू आवर्स। ठीक है, अब इसके बाद आते हैं अपने नेक्स्ट डेटा पे। अगर हम अगले डेटा की बात करें तो जो ने-, नेक्स्ट डेटा है हमारा दैट इज़ नंबर फोर, अ, जो नेक्स्ट डेटा है हमारा फोर्थ पे वो है हमारा, अ, अगर हम, अ, वेलोसिटी की बात करें, जैसे आपने देखा था फ्लो वेलोसिटी होती है जिस वेलोसिटी से पार्टिकल हमारा ट्रैवल करता है Tank के अंदर, सेटल नहीं होता, ट्रैवल करता है। तो अगर हम फ्लो वेलोसिटी की बात करें तो जो मैक्सिमम, मैं एम ए एक्स लिख रही हूँ, मैक्सिमम फ्लो वेलोसिटी सिंबल इसका वी एफ होता है जो हम अज्यूम करेंगे, वो है हमारी पॉइंट थ्री मीटर पर मिनट। और ये जो मैक्सिमम वेलोसिटी है पॉइंट थ्री मीटर पर मिनट, अगर हम इसको मीटर पर आवर में अगर हम इसको कन्वर्ट करते हैं, आप ये भी याद रखिएगा, तो वो हो जाती है अट्ठारह मीटर पर आवर। अभी इसका यूज़ कहाँ आएगा मैं आपको बताऊंगी जब हम numericals करेंगे। तो ये जो वैल्यू है आपको याद रखनी है और ये आपको अज्यूम करनी पड़ेगी क्वेश्चंस में जब आपको ये वैल्यू नहीं दी हुई होगी। तो ये वी एफ की इंपॉर्टेंट वैल्यू है फ्लो वेलोसिटी की, पॉइंट थ्री मीटर पर मिनट, राइट। फिर हम बात कर लेते हैं फ्री बोर्ड की, जो हमारा फ्री बोर्ड हमें प्रोवाइड करना होता है। तो अगर हम फ्री बोर्ड की बात करें तो जनरली हम पॉइंट फाइव मीटर लेके चलते हैं, राइट। और अगर हम स्लज की बात करें, स्लज हाइट की, हमें स्लज जोन की कितनी हाइट देनी है, तो जो स्लज की हम हाइट प्रोवाइड करते हैं वो जनरली वन मीटर होती है। तो ये भी हमारे एक तरीके से देखा जाए तो अजम्पशंस हैं, राइट। अगर हमें क्वेश्चन में कहीं पे भी ज़रूरत पड़ेगी तो हम निकालते हैं। और इन दोनों का यूज़ क्या है, अगर आपको टोटल हाइट बतानी है Tank की तो आप बता सकते हो जो एच है वो प्लस फ्री बोर्ड प्लस जो हमारा स्लज है उस स्लज की हाइट, तो इन तीनों को जोड़ करके हमारी जो टोटल हाइट होती है Tank की वो निकल करके आती है, राइट। क्योंकि जब भी आप Tank डिज़ाइन करोगे आप एल बी और टोटल हाइट ही निकालोगे, लेंथ विथ और टोटल हाइट, तो ये आपको यहाँ पर यूज़ आएगा, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद अगर हम एक और चीज़ की बात करें तो मैक्सिमम लेंथ और मैक्सिमम विथ भी देख लेते हैं कि कितनी होनी चाहिए आप जब फाइनल आंसर निकालोगे। तो अगर हम मैक्सिमम लेंथ की बात करें तो जो लेंथ है it should not exceed hundred metre, और अगर हम मैक्सिमम विथ की बात करें that is B, it should not exceed thirty metre in any case, ठीक है। तो यहाँ पे भी ध्यान रखना है कि आंसर हमारा इससे ज़्यादा नहीं आना चाहिए, राइट। एक टर्म और होता है जो हमने यूज़ भी किया था, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यू बाई बी एल। अब इसको ज़रा ध्यान से देखिएगा, जो क्यू बाई बी एल मैंने लिखा हुआ है ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और हमने कंडीशन भी इसी से बनाई थी, V S should be greater than equal to Q by B L. तो ये जो क्यू बाई बी एल है इसको हम बोलते हैं ओवरफ्लो रेट या फिर ओवरफ्लो वेलोसिटी। अब आप देख सकते हैं, अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि इसकी जो यूनिट है वो आपकी हो जाएगी litre per day per metre square. Litre per day is for discharge and per metre square is for this area. इसकी जो रेंज होती है, अगर हम इसके रेंज की बात करें, ये भी हमारा इंपॉर्टेंट है, तो इसकी रेंज आपकी हो जाएगी, अगर आप इसके रेंज की बात करेंगे ओवरफ्लो रेट के, तो यहाँ पे मैं रेंज बता दूँ, इसकी रेंज होगी बारह हज़ार से अट्ठारह हज़ार litre per day per metre square. बारह हज़ार से अट्ठारह हज़ार litre per day per metre square. और अगर आप इसे मीटर क्यूब में करना चाहते हैं तो ये आपकी हो जाएगी बारह से अट्ठारह metre cube per day per metre square. ठीक है, क्योंकि आपको भी पता है कि एक लीटर में, या ए, ऐसे कह लो आप, एक मीटर में थाउजेंड लीटर्स होते हैं, एक मीटर क्यूब में थाउजेंड लीटर होते हैं, तो इसलिए हमारा ये कन्वर्ट हो गया। तो ये हमारी सात चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है। मैंने आपको बताया, इधर से आप फिर से देख लें। एक तो आपको ये डेटा याद रखना है, मैं थोड़ा सा पेन का कलर चेंज करती हूँ ताकि आपको याद रहे। एक तो आपको ये डेटा याद रखना है L is equal to three B. दूसरा आपको ये डेटा याद रखना है H is three metre. Third is detention period is two hours. Next maximum velocity you have to remember point three metre per minute, this free board thing, and the last is this overflow rate. इसकी रेंज है बारह से अठारह metre cube per day per metre square. इतना डेटा आपको याद रखना ही है एट योर टिप्स जब आप numericals करोगे तो। Okay, now the next is design steps. अभी डेटा हमने देख लिया, अब उसको कहाँ पे कैसे लगाना है वो देखते हैं। डिज़ाइन स्टेप्स में पहला स्टेप है, सबसे पहले हम निकालेंगे अपना सीवेज फ्लो। ठीक है, अब सीवेज फ्लो और वाटर फ्लो आपको क्वेश्चन में दिया होगा तो हम कैसे पता लगाएंगे सीवेज फ्लो है। अगर वाटर सप्लाई लिखा हुआ है इसका मतलब वो सीवेज डिस्चार्ज नहीं है, हमको उसको सीवेज डिस्चार्ज में कन्वर्ट करना पड़ेगा क्योंकि हम सीवेज ट्रीटमेंट की बात कर रहे हैं। तो एक चीज़ आपको बस खाली याद रखनी है, कुछ भी वैल्यू गिवन होगी हमें डिस्चार्ज की, उसका एट्टी परसेंट हमारा हो जाएगा सीवेज डिस्चार्ज या सीवेज फ्लो, और वही एट्टी परसेंट हमको कंसिडर करना होगा एज क्यू। तो यानी क्यू हमारा है सीवेज फ्लो, और इसकी यूनिट याद रखिएगा हमेशा होगी metre cube per hour, right. For example मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल बताती हूँ। अगर आपको फॉर एग्जाम्पल सपोज अगर आपको वाटर सप्लाई क्वेश्चन में दी हुई है कि आपको सप्लाई डिस्चार्ज गिवन है सपोज 45 एम एल डी और आपको इस 45 एम एल डी को अभी आपको पता है ये आपका सीवेज डिस्चार्ज नहीं है। अब आपको इस 45 एम एल डी को जब क्यू में कन्वर्ट करना होगा which is sewage, तो सबसे पहले तो आप इसको पॉइंट एट से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आपका आ गया sewage discharge in million litre per day. अब आपको इस मिलियन लीटर पर डे को कन्वर्ट करना है मीटर क्यूब पर आवर में, तो अब आप इसमें point eight into forty five into ten to the power six, इस ten to the power six को करने से आपका लीटर में कन्वर्ट हो गया और अपॉन ट्वेंटी फोर करने से ये पर डे में कन्वर्ट हो गया। अब लीटर से आपको मीटर क्यूब में आना है तो point eight into forty five, ten to the power six तो था ही, साथ में आपको ten to the power minus three भी करना पड़ेगा। तो ये जो ten to the power minus three आपने किया, इससे लीटर में, लीटर से आपका मीटर क्यूब में कन्वर्ट हो गया और ये आपका जो ट्वेंटी फोर से आपने किया था ये आपका पर आवर में कन्वर्ट हो गया यहाँ से। तो यानी इतना आपको करना पड़ेगा, तब जा कर के जो आपकी वैल्यू आएगी वो होगी आपकी क्यू के बराबर। तो मैंने आपको एक एग्जांपल देके समझा दिया। और अगर आपको ये सप्लाई रेट ना दे करके सिंपल लिखा होता सीवेज फ्लो इस 45 एम एल डी, तो आपको ये स्टेप नहीं करना होता, आप पॉइंट एट से इसको मल्टीप्लाई नहीं करते, बाकी सारा स्टेप आपका सेम होता, राइट। तो आपको मीटर क्यूब पर आवर में अपना डिस्चार्ज कैलकुलेट करना होगा। सबसे पहला काम आपका न्यूमेरिकल में यही होगा। एक बार ये स्टेप आपका हो गया, फिर हम आ जाएंगे सेकेंड स्टेप पे, जिसमें आप Tank का वॉल्यूम निकालोगे कि कितना बड़ा Tank आपको डिज़ाइन करना है। तो वॉल्यूम के लिए मैंने ये सिंबल यूज़ किया है। तो सिंपल आपका डिस्चार्ज आपको पता है, discharge is equal to volume, rate of volume, that is volume by time. तो आपने सेम आपने यहाँ पे यूज़ किया, तो यहाँ से आपका वॉल्यूम आ गया मीटर क्यूब में। अब ये जो टाइम है ये आपका डिटेंशन टाइम है। तो अगर तो आपको क्वेश्चन में डिटेंशन टाइम गिवन है तो ठीक है, अदरवाइज आपको डिटेंशन टाइम यहाँ पे आप देखो अज्यूम करना पड़ेगा, ये मैंने लिखा भी हुआ है। और आप कितना अज्यूम करोगे बताया था मैंने टू आवर्स। तो आपने सिंपल ये टू आवर्स अज्यूम किया, यहाँ पे वैल्यू रखी और यहाँ से आपका आ जाएगा वॉल्यूम। तो अब आते हैं थर्ड स्टेप पे। एक बार आपका वॉल्यूम आ गया, फिर आप निकालोगे surface area. Surface area is B into L. अब सरफेस एरिया निकालने के लिए आपको पता है जो वॉल्यूम होगी वो वॉल्यूम होगी एल बी एच। अब अगर हम यहाँ पे हाइट अज्यूम कर लें तो हमारा सरफेस एरिया निकल आएगा। वही हमने किया, यहाँ पे हमने हाइट, हाइट अज्यूम कर ली थ्री मीटर। मैंने आपको लास्ट में भी बताया था कि तीन मीटर हाइट अज्यूम करते हैं, अगर नहीं दी है तो। हाइट मतलब डेप्थ ऑफ वाटर, यहाँ पे आपने तीन मीटर अज्यूम किया और जब इस वैल्यू को आप यहाँ पे रखोगे वॉल्यूम से तो आपका सरफेस एरिया आ जाएगा। सरफेस एरिया याद रखिएगा, सरफेस एरिया इसका मतलब है बी इंटू एल, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं स्टेप फोर। स्टेप फोर में आपको निकालना है flow area B into H. अब फ्लो एरिया पता है आपको, discharge is equal to जो है आपका, जो भी आपका डिस्चार्ज होगा वो वेलोसिटी इनटू एरिया होता है। तो यहाँ से हम एरिया निकालेंगे discharge upon volume, sorry velocity. अब ये जो वेलोसिटी है ये फ्लो वेलोसिटी है, यानी एरिया भी आपका फ्लो एरिया होगा। तो यहाँ पे आपने इस वेलोसिटी को अगर क्वेश्चन में गिवन है फ्लो वेलोसिटी तब तो ठीक है, अदरवाइज आप इसे अज्यूम करोगे। अब यहाँ पे देखो आप जो वैल्यू यूज़ करोगे वो होगा 18 मीटर पर आवर। रीज़न ये है जो आपने डिस्चार्ज पहले में निकाला है वो आपका मीटर क्यूब पर आवर में है, तो इस वजह से आपको, क्योंकि ये आपका मीटर क्यूब पर आवर में है डिस्चार्ज, तो वेलोसिटी भी आपको मीटर पर आवर में ही रखनी होगी ताकि ये कैंसिल आउट होके फाइनली आपको मीटर स्क्वायर में आपका एरिया मिल जाए। ठीक है, तो 18 मीटर पर आवर वेलोसिटी है जो मैक्सिमम होती है वो आपको कंसिडर करनी है। तो यहाँ से आपका फ्लो एरिया भी निकल आएगा। लास्ट आपका जो स्टेप बचता है वो है आपका डायमेंशंस निकालना। डायमेंशन मतलब लेंथ, विथ और उसकी टोटल हाइट। तो यहाँ पे एक अजम्पशन आप कर सकते हो अगर चाहो, ये दो, एक तो ये वाला और फ्री बोर्ड वाला, बट आपको जो कैलकुलेशन में वैल्यूज़ या फॉर्मूले यूज़ करने हैं वो है B is equal to flow area upon height, क्योंकि आपको पता है B into H is flow area. Length निकालने के लिए सरफेस एरिया अपॉन विथ, क्योंकि सरफेस एरिया आपको पता है एल इंटू बी, और टोटल हाइट हो जाएगी आपकी एच प्लस फ्री बोर्ड। तो यानी आपका विथ आ गया, लेंथ आ गया और टोटल हाइट आ गई। तो यहाँ पर आपका जो क्वेश्चन है देखा जाए तो वो ख़त्म है, क्योंकि आपने तीनों डायमेंशंस निकाल लिए। लास्ट में आप क्या कर सकते हो, अगर आपका मन करे तो आप चेक कर सकते हो एक बार, आप एक रेशियो निकाल लो एल बाई बी का और देखो इसकी वैल्यू क्या आ रही है, क्योंकि मैंने आपको बताया है इसकी रेंज होती है 3 से 5, तो अगर ये इस रेंज में आ रहा है तो ठीक है। एक तो आप ये चेक कर सकते हो। दूसरा आपको पता है जो मैक्सिमम लेंथ है वो है 100 मीटर, तो यहाँ से आपकी जो लेंथ निकल के आ रही है आप चेक कर सकते हो वो 100 से कम है या नहीं। तीसरा जो चेक है वो आप कर सकते हो मैक्सिमम विथ के लिए, जो कि मैंने बताया था 30 मीटर। तो जो भी विथ आपकी यहाँ से निकल के आ रही है, आप यहाँ पे चाहो तो लिख लो, it should be less than equal to 30 metre, it should be less than equal to 100 metre. तो अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है एल बाई बी वाली, एल वाली और बी वाली, तो मतलब आपकी डिज़ाइनिंग एकदम फुली करेक्ट है, राइट। तो ये कंडीशंस भी आप ध्यान रखिएगा। अब एक चीज़ यहाँ पे मैं थोड़ा सा क्लियर करना चाहूँगी फ्लो एरिया के बारे में और सरफेस एरिया के बारे में। मैं चाहती हूँ आप समझो, इसे याद ना करो कि सरफेस एरिया बी एल ही क्यों है और फ्लो एरिया बी एच ही क्यों है। तो इसके लिए यहाँ पे मैं एक छोटा सा डायग्राम ड्रॉ करूँगी, एक थ्री डायग्राम ड्रॉ कर देते हैं Tank का। तो फॉर एग्ज़ाम्पल आपका इस तरीके से Tank है और ये यहाँ पे मान लेते हैं ऐसे, तो जो आपका डायमेंशंस हैं, अगर हम डायमेंशंस की बात करें तो ये आपका लेंथ हो जाएगा, ये आपकी विथ है और ये आपकी है हाइट। पानी हमारा यहाँ से एंटर कर रहा है इस फेस पे, ठीक है। अब आप खुद से देखिए, जो आपका फ्लो एरिया है तो फ्लो तो आपका इस डायरेक्शन में हो रहा है, तो cross sectional area, flow area, उसका परपेंडिकुलर एरिया कौन सा हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा, ठीक है। तो यानी this is B and this is H, तो फ्लो एरिया आपका क्या बन गया, बी इंटू एच। समझ में आया ये? तो ये आपका फ्लो एरिया हो गया। सरफेस एरिया देखें तो इसका सरफेस अगर आप देखेंगे तो सरफेस आपका ये है, तो आप इसको कंसिडर करो तो ये आपका हो गया एल इंटू बी, तो यानी सरफेस एरिया इसीलिए आपका कहलाता है एल इंटू बी, ठीक है। तो ये हमेशा याद रखिएगा, इसमें कुछ रटने वाला नहीं है। Flow area is B H कहीं भी हो, या क्रॉस सेक्शनल एरिया और surface area is B L, right. तो अभी फ़िलहाल इस लेक्चर के लिए इतना काफ़ी है, और जब मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको बताऊंगी तो मैं आपको आगे डिस्कस करूंगी कि कैसे आप इसके numericals कर सकते हैं। एक सिंपल आपको एग्जांपल सॉल्व करके दिखाऊंगी न्यूमेरिकल का। Till then please take care and do subscribe to my channel. Thank you so much.